श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आज की कथा में पूज्य गुरु जी ने सावन की शिवरात्रि के लिए पूजन सामग्री की लिस्ट बता दी है, जो आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले आपको चाहिए parthiv shivling निर्माण के लिए मिट्टी, गंगा जल, एक चुटकी पीसी हुई काली मिर्ची और एक बेलपत्र। अब पूजा के लिए जान लीजिए, दो थाली, एक पूजन सामग्री रखने के लिए और एक आरती के लिए, एक लोटा जल, गेहूं के दाने 21, कमलगट्टे 5, चावल पूरे साबुत 108, काली मिर्ची 21, काली तिल्ली एक चुटकी, धतूरा एक, बेलपत्र 7, समीपत्र 7, लाल गुलाब के फूल 7, गोल सुपारी 3, एक गणेश जी को स्थापित करने के लिए, एक गौरा जी को स्थापित करने के लिए और एक संकल्प के लिए। जनेऊ 2, देसी घी के दीपक 2, एक अखंड अभिषेक तक जलाने के लिए और एक आरती के लिए। कोई भी फल 5, प्रसाद के लिए कुछ मीठा घर पर बना हुआ भी ले सकते हैं या फिर आप बाजार की मिठाई भी ला सकते हैं। इत्र, पीला चंदन, अबीर, गुलाल, मोली जिसे कलावा भी कहते हैं, कपूर, लौंग, इलायची, पंचामृत और इसके अलावा दूध, दही, घी, शक्कर, गंगाजल, शहद सभी थोड़ा-थोड़ा आपको अलग भी लेना है। यह सभी सामग्री आपको पूजा थाली में आपको व्यवस्थित जमा लेना है। parthiv shivling का निर्माण आपको पूजा के समय से पहले ही तैयार कर लेना है। शाम को पूजा के समय सारी पूजा थाली में सामग्री आप व्यवस्थित जमा लें और शिवलिंग को स्थापित कर लें और पूजा के लिए तैयार रहें। पूज्य गुरु जी के द्वारा बताए गए सभी उपाय और जानकारी के लिए मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के कमेंट में हर हर महादेव लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।